नमस्कार दोस्तों आप सभी के सवागते हैं हमारे एक और इंट्रेस्टिंग वीडियो पे तो आज के वीडियो होने वाला काफी खास होने वाला है क्योंकि लिए मैं आप लों के लिए कुछ ऐसे अपलों के लिए कुछ ऐसे हाई ग्राफ 10 गेम लेका हूं आपके मेड और इंटलेस्टी ग्राफिक कार्ड और प्रोसेसर आई 3 या उससे भी कम है और उसमें आप कुछ अच्छे हाई ग्राफिक्स गेम खेलना चाहते जो की उपन वल्ड हो तो भाया यह वीडियो सरफ आपी के लिए होने वाला है वीडियो को देखते हो लाइक नहीं करते हो द सब्सक्राइब करना में सैंत्रो फोर की बात करें तो भाया एक दो हजार का एक्शन एडवेंचर ओपन वर्ल्ड वीडियो में जिसे डबलब किया गया है वैल एश्वन के दवारा एंड से पब्लिश चाहिए डीप सिल्वर के दवारा एंड यह तो गेम आपके सभी प्ला को जो वर्ल्ड मिलता है वहाँ पर एलियंस अटाक कर देते हैं आपको सिंपली अपनी जो सीटी रहते हैं उसे एलियंस से बचाना रहता है और काफी सारे इंट्रेस्टिंग मिशन्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं इस गेम की सबसे अच्छी बात क्यों हमने इ आइ ग्राफिक्स गेम खोज रहें अपने मेंड रेंज वाले PCI laptop के लिए तो बहुए अंत्रों फोर्स रफ आपी के लिए बना हुआ है बात कर लेंगे सिस्टम रिक्वार्मेंट की कि भाईया मिनिमुम सिस्टम रिक्वार्मेंट क्या होना चाहिए बस रैम चार्जी भी होना चाहिए ग्राफिक काट पांसो बाराम भी होना चाहिए उससर की बात करें तो बहुए डुल कोर मेंगे मराम से चल जाएगा स्पेस की बात करें तो मात्र दस जीबी के असपास बेस खाल रखना अपने PCI laptop और अगर आप सोच रहें कि भाई इस इंस्टॉल करूँ या किया गया था बिसिकली यह गेम आपका एक्षिन एडवेंचर ओपेंड वीडियो गेम है एंड इस गेम को आप खूबी जानते हैं हमारा चाइल हूट गेम है बट वेट वीडिविट ट्विस यहां पर आता है कि भाईया यह डिफिनिटिव एडिशन है यहां पर नेक्स ल पूरा ग्राफिक्स आपको ग्राफिक्स यहां पर आपको देखने को मिल जाता है गेम की मोट की बात करें तो भाईया गेम सिंगल प्ले रहाता है और यह आपके सभी प्लैटफॉर्म के लिए काफी हसानी तरी का से उपलब दे आप इसे PC प्लैटफॉर्म, Xbox, PlayStation 4 और PlayStation 5 में इन फैक्ट एंड्रोइड में भी आराम से खेल सकते हो आप सभी को पता है यह जीटी सेन अंट्रियास में अपने को काफी बड़ा मैप देखने को मिल जाता है मैप के साथ जब आपको नेक्स टेवल का ग्राफिक्स मिले तो भाईया खेलने का मजा ही कुछ और आता है तो आगर आपके पास एक मिल रेंज वाला PC है तो भाईया इस गेम को सरू से खेलना इस गेम को 4GB RAM पर टेस्ट किया है बिना lag बिना किसी इशू के चल रहा है भाईया तो भाईया राम की बात करें तो मातर चार्ज भी होना चाहिए ग्राफिक आट्स की बात करें तो भाईया इंटल एजडी ग्राफिक में काफी आसानी तरीकर चल जाएगा प्रोसेसर की बात करें तो आई तरीक आपके पास प्रोसेसर होना चाहिए स्पेस की बात करें वाई 23GB के आज पास पेस खाल रखना इस गेम को स्टॉल करने के लिए पहले बोला वही करो कूद फान के हमारे इस पढ़ते हैं हमारे थर्ड गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है जस्कॉस 3 2015 का आक्शन एडवेंचर ओपें वीडियो गेम है जिसे डवलब किया गया अवलान स्टूडियो के दौरा एंड इसे पब्लिस किया गया स्क्वार यूनिक्स के दौरा बैसिकली यह जस्कॉ ककी इस गैम काफी यहां ऑप पे ड行र को मिल जाता ह्ओ आपके मन में एक सबूरोर को होता है итай हम थोड़ी आखिल पाएंगे अपने छाट जबी बट यहां पर for your correction में बता दूं कि इस game को आप 6GB RAM में काफी आसाई तरीका से खेल सकती हो अगर minimum system requirement की बात करें तो 4GB RAM होना चाहिए graphic cards की बात करें 1GB का need है और दुस्तों processor की बात करें तो i3 में अराम से चल जाएगा space की बात करें 40GB का इसपा space खाय लिए होना चाहिए इस game को install करने के लिए तो भाई यह है इस game का minimum system requirement अपन इस system requirement में इस game को test किया है और अगर आप इस game को medium setting में भी खेलते हो तो भी इसका जो graphics quality है वह काफी realistic यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है और game दोस्तों पूरा open world है आपको काफी मजा आने वाला है क्योंकि इसमें आपको काफी interesting missions देखने को मिल जाएंगे और आप इधर विदर भटक भटक भी सकते हो after game खेलने के बात मतलब पूरा enjoy कर सकते हो freely इस city को remake अभी newly release हुआ Rockstar के द्वारा तो जो GTA 3 दूस्तों 11 November 2021 को release हुआ था Rockstar game के द्वारा and basically यह game आपके सभी platform के लिए काफी असाइन तरीका से उपलब दे आप इसे PlayStation 4 Xbox PlayStation 5 Android in fact अपने PC platform के लिए काफी असाइन तरीका से install कर सेकते हो यह game की बात करें तो भाईया जो आप childhood में GTA 3 खेलते थे उस type का graphics यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा उससे यह पर आपको देखने को मिलेगा मतलब यार पूरा गेम का काया पलेट दिया गया है यार आपको लगे का कहीं नहीं मैं यहाँ पर GTA 3 खेल रहा हूं काफी सारे reflection इसमें add किये गये हैं यार का सच बताओ तो यार आप जैसे की देख सकते हो गेम को यार कता ही next level का यहाँ प की बात करें तो बहिया पांसो बारा हैं पी नीड है अंडूस्तों प्रोसेसर की बात करें तो आई थ्री में काफी घब आसाई तरीका से चल जाएगा आप trust की बात करें तो आट जिबी के आसपा त्शी खाल रखना इस गेम को स्ट्रॉल करने के लिए गेम नहीं को बात न जितने होगा जितना भी में गेम सीरीज बता रहा हूं पूरा पैसा वसूल है यहां पर हम बढ़ते हैं हमारे फिफद गेम के उपर जो माना फिफद गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है नीट फोर स्पीट मोस्ट वांटेड गेम काफी पुराना है अभी आपको गेम्स मि काफी आसानी तरीका से उपलब दे आप इसे PC प्लाटफॉर्म, Android प्लाटफॉर्म, PlayStation 3, PlayStation 4 अपने iOS प्लाटफॉर्म में भी आराम से खेल सकते हो मोट की बात करें तो भाहिया मल्टी प्लेयर यहां पर आपको देखने को मिल जाता है मतलब अपने फ्रेंट से साथ काफी आस रही कुछ और रहेगा और यहां पर जब आप रेसिंग करोगे तो भाहिया जो आपको environment देखने को मिलेगा वो पूरा open world यहां पर environment आपको देखने को मिलेगा काफी मज़ा आने वाला और graphics quality तो भाहिया आप compromise ही मत करना यह मत सोच नहीं है यह ग्राफिक्स quality काफी डाल रह इसरें बाझ की बाथ करें तो होर तो भी ठीक ना हो थो को बिठीक प्रोसेसर की बाथ करें टो यह दूवल कोर में चल जाएगा और यह 10 जपी के एचि यह पास डीशन चाहिए ऊस गेम को शेया गेमhando और यह आपका मन मानता है चलो एक आक पर ञें करके देखते हैं तो भह एडवेंचर ओपेंडवल वीडियो गेम है जिसे डबलब किया गया है रॉकस्टार गेम्स के दुवारा एंड बेसिकली आप इसे प्लीज कंपेर मत करना वो पुराने वाइसीटी पे आप नीचे कमेंटेशन में यह मत बोलना कि भाया इसका ग्राफिक्स होने रियालिस्टि होगा आप तो जीटिये 5 में रन कर रहे हो तो भाया यह जीटिये वाइसीटी का डेफिनिटी वेडिशन है तो आप इसे अपने मिड रेंच वाले PCI लाप्टॉप पे काफी अच्छे ग्राफिक साथ खेल सकते हो और इन फैक्ट इस आपकी सभी प्लाफॉर्म के लिए वो तोटली नेक्स लेवल ग्राफिक्स कॉलिटी है और यह आपके मिड रेंज वाले PCI लाप्टॉप पे काफी अच्छे तरीके से रन करेगा और काफी अच्छे ग्राफिक्स में चलेगा भाई एन इस गेम को जो मिनिमम सिस्टम रिक्वार्मेंट है वो यहाँ पर में र फिर से दहराना चाहूंगा कि अगर आप इस गेम को ट्राइ करना चाहते हैं तो वेबसाइट पर लिंक है जाके ट्राइग कर सकते हैं तो वेल गाइस बढ़ते हैं हमारे सेवेंद गेम के उपर वेल के उमारा सेवेंद गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है फार की बात करें तो भाई याई 2012 का फर्स परसिंग वीडियो गेम में जिसे डबल अपन पब्लिश किया है कि यूवी सॉफ के दौरा एंड फार करी स्रीज का ये थर्ड गेम निकल के आता है एंड वेल गाई इस गेम की बात करें तो गेम आपके सभी प्लैटफॉर्म के लिए का काफी आसाइन तरीका से कई सकते हो गेम की बात करें बात करें तो घया पर कि इंट्रिस्टिंग मेशा से देखने को मिल जाते है यहाँ पर आप एक फ़ॉरिस्त पे जाते हो जहाँ पर आप इधर बतर भटक फुटक जाते हो बट हमारा जो गेम का हमने लिस्ट में क्यों एट किया है चुको लिए इस गेम को जो ग्राफिक्स क्वालिटी वो काफी रेलिस्टिक है मतलब आपके मेड रेंज वाले PCI लैप्टॉप पे आपको अच्छे ग्राफिक्स में गेम का मौका देखने को मिल जाता है गेम टोटली ओपेंड वर्ल्ड है वो हर एक चीज़ कर सकते हो जो कि आप एक ओपेंड वर्ल गेम में करते हो तो सबसे बेस्ट अगर आप एक बेस्ट टोई लाइन और हाई ग्राफिक्स गेम खोज रहें अपने मेंड PCI लैप्टॉप पे तो भाइः यह गेम सरफ आभी के लिए बना हुआ है गेम की स्टम रेक्वर्मन की पात करें तो जिबी होना चाहिए और ग्राफिक करस की बात करें तो महातर पांस ब्दना वेनी डायांग निज अग्ट जैसा चल जाएगा उससे कमें तो भी चल जाएगा और space की बात करें तो भाया 20 GB के असपा space खायल रखना अपने PCI Laptop इस game को install करने के लिए और अगर आप इस game को install करना चाहते हो तो भाया शार्माने की कोई बात नहीं link है डिस्केपशन में जाके install कर लो तो बढ़ते हैं हमारे 8th game के उपर तो जो हमाँ लिस्ट में एट गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है बैटमैन आर्कम नाइट बैटमैन आर्कम नाइट 2015 का एक्षिन एडवेंचर ओपन वल वीडियो गेमें जिसे डबलब के आगया रॉक्स्टिडी के दोबारा सभी व्लाटफर्म के लिए काफी असानी देगास एपल अप इसे PC, PS4, PS5, Xbox में काफी असान तरीका से खिल सकते हैं गेम की मोट की बात करें तो भाई आप सिंगल प्लेयर मरेह सकते हो, मल्डि प्लेयर का इसमें कोई भी डिए। गेम की बात करें तो भाई यहांपको ग्राफick काभी काफिय। काफी राइलस्टिक यहांपर आपको देखने को मिल जाता है। पूरा आपको open world environment देखने को मिल जाता है basically गेम में करना आप क्या रहता है यहाँ पर आपको missions दिये जाते है अपने city को protect करना रहता है और आप जो आपका main character रहता है Batman का वो अपने Gotham City को protect करता है अपने दुस्मनों से तो basically यही गेम का concept है इस game को कुछ mission है दोस्तों काफे interesting mission यहाँपर आपको देखने को मिल जाता है और आपको एक पल का ऐसा लगेगा बईया मैं ही Batman हो अपने प्सक्राइब की बात की बात को राम की बात करें तो बिछार्जी भी होना चाहिए ग्राफिक अट की बात करें तुम इने में 1GB नीड एंट प्रोसेसर की बात करें तो आई 3 में के मानाम से लल जाएगा Space की बात करें तुब या मातर 35GB के आसपाथ Space खाल रखना आपने PCIe laptop पे इस गेम को इंस्टाल करने के लिए और अगर आप इस गेम को इंस्टाल करना चाहते हैं जिसे डबल अप किया गे DICE के द्वारा और इसे पॉब्लिश किया गे Electronic Arts के द्वारा ये गेम आपकी सभी प्लाटफॉर्म के लिए उपलब दे PC के लिए उपलब दे PlayStation 4 के लिए उपलब दे Xbox के लिए उपलब दे गेम की बोट की बात करें तो भया गेम यहां पर आपको Single Play देखने को मिल जाता है गेम की बात करें तो भया गेम का क्या के ना आप जिसी ग्राफिक्स देख सकते हो यहां पर आपको एक प्लाटफॉर्म मिलता है यहां पर आपको Missions दिये जाते हैं और आपको Missions को प्लीट करना रहता है जहां पर आप Missions कम्प्लीट करोगें वहां पर आपको पूरा Open World View मिलेगा और सबसे अची बात दोस्तों कि इस गेम का जो Graphics Quality वो काफी जादा Realistic है आपकी जो Mid Range वाली PCI Laptop है उसमे गेम आराम से चलेगा आप पूरा मज़ा ले सकते हो इस गेम का गेम की system requirement की बात करें तो भया RAM की बात करें तो मातर चार्ज भी होना चाहिए Graphics Arts की बात करें तो मिलें वह मंजी भी नीड है तो भया i3 में गेम राम से चल जाएगा स्पेस की बात करें पेस्ट खायल रेखना इस गेम को प्ले करने के लिए अगर आपका मन कर रहा है चलो यार देख लेते हैं कैसा गेम है तो शर्मानी की कोई बात ही वेफसाइट पे जा रहा है गेम को एस्टाल करना और प्ले करना है तो वेल गाइस इसी के साथ परते हैं हमारे गेम की बात करें तो गेम को रिलीस किया गया 23rd February 2021 को लेटेस्ट यह में दोस्तों यहां पर एक टैक्सी ड्रावर का कहिधार लिबाते हो यहां पर आपको मिशन दिये जाते हैं आपको अपने कस्टमर को इनके डेस्टेशन में ड्रॉप करना रहता है जब आप यहां पर मिशन कंप्लीट करोगे तो यहां पर आपको इनवार्मेंट देखने को मिलेगा वो टोटली ओपन वल्ल्ड देखने को मिल जाता है दूसरी बात कि दोस्तों इस गेम को ग्राफिक्स कॉलिटी वो काफी रियालिस्टिक है मतलब काफी ओपी ग्राफिक्स यहां पर आपको देखने को मिल जाता है साइध साइध जब आप इस गेम को खेलोगे तो भाहिया आप पूरा आपको एक ट्रैक्सी डैवर का मतलब एक्स्पिरियेंस होगा अगर आप टैक्सी चलाना चाहते हैं मतलब कभी चला नहीं पाएं तो भाहिया यह गेम स्रिफ आप ही के लिए बना हुआ है इस गेम को जो सिस्टम रिक्पार्मेंट है वो यहां पर रिफिल कर देना चाहता हूं we get data referrals penny theo मात्र 4GB चाहुआ Graphic Arts की बात करे तो मात्र 1GB की और दस तो seven आट की बात करे तो i3 में मैंदा काफी आटीकस चलेंगा Space की बात करे तो बहिया 5GB की आजबा चाहँ ऐस पार श्पेस खाली होना चाहिए इस गेम को खेलने के लिए तो वेल गैस यही कुछ टॉप 10 गेम थे आपके 4GB RAM वोले PC Laptop पे और जो मैं टॉप 10 गेम आपको बताया हूँ यह हर एक गेम आपके 4GB RAM पे चलेंगे काफी मक्षन जैसा चलेंगे और आप High Graphics का यहाँ पर Experience ले पाओगे डूस्तो कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और जाहिर सी बातें पसंद आया होगा तो वीडियो को Like करो, Share, Subscribe करो चो कि तुम कभी करते नहीं हो Like करो गे तुमहरा क्या बिगड जाएगा देखते हो, Like करके नहीं जाते हो तो प्लीज लाइक करके ज़रूर जाना और एक बात दोस्तों कि अगर आप कुछ भी ऐसा दिक्कत आता है या आपको गेम कुछ इन में से दसो गेम चाहिए तो टेलीग्राम गुरूप को जोईन करो ना भीया वो डिस्क्रिप्शन नाम का एक कुछ जगा होता है वहाँ पर टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा एक बटन दमाना क्लिक करके जोईन हो जाना तो मैं मिलता हूँ एक और वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखना अच्छे से रहना जीएफ के साथ घुमना तब तक लिए जय हिन जय भारत